हेलो एन वेलकम टू अल्डेर स्टुडेंट्स आपका एक बार फिर से धेर सारा स्वागत है आज आईए फिर इनेकुलिटी के कुछ बहतरी सवाल लगाते हैं और सारे कोश्चन्स बहुत बहुत इंपॉर्टन्ट हैं कंसेप्ट्स के साथ साथ तरीका क्या है सॉल्व करने का इस पूरे स्टेशन में आपको सिखाऊंगा मैं तो चरिए आज का पहला सवाल आपके स्क्रीन पर आचुका है इसको जल्दी से एक बार खुद से देखे कैसे सॉल्व करना है फिर मैं बताता हूँ इसको सही से झाल आपके सॉल्व करना है चले देखे किस तरीके से आपका जो भी एंसर आया है बिल्कुल सही एंसर है बहतर है लेकिन इसका और क्या तरीका हो सकता है जल्दी कैसे एंसर आ सकता है वो भी देखते हैं अगर बात करें हम के सहल की पहले कंक्लूजन देखना मस्ट है स्टेट्मेंट में बाद में जाईएगा कंक्लूजन पहले देखे क्या है के सहल की बात कर रहा है भाई के सहल जाने के लिए हमारे पास क्या रास्ता है तो इसमें और इसमें कॉमन एलिमेंट मुझे जो दिख रहा है वो भी दिख रहा है L is greater than K तो true हो गया वही H से K अगर आप जा रहे हो तो फिर वही H से B जाओ गया तो H से B में आपको मिलेगा greater than or equals to B और B से K में आपको greater than K मिल जाए यानि H is greater than K होगा और यहां तो greater than or equal है इसलिए एक relation तो है लेकिन एक नहीं इसलिए logically false answer यानि only one follows आपका क्या हो जाएगा सही जाओ यह है fast तरीका immediate answers अगला सवाल आपके screen पर जल्दी से इसका जवाब दीजे कर दो इसऽ हांएब और में आपके rep немного णिजिए आपको लेगा सवय यहांज हैंसे प्रुड़ में आपके21 बिएसे ह narr Paulo क्र भで समय हो झागण प्रूर कर जो में चीजे का जएका यह साल known 통 अगर बात करें इस सवाल की तो फिर वही conclusion पर ध्यान दे रहा है अपने कोई statement बाद में देखना है A से H की बात करेंगे A से H जाने के लिए अपने पास रास्ते क्या है तो हम A से L पर जाएं L से G पर जाएं और G से H पर जाएं यही रास्ता है तो आप देख सकते L is greater than A है यही relation है L is greater than A फिर L is less than G है यानि G is greater than L ऐसे भी कह सकते हैं आप और फिर बात करें तो G is greater than क्या हो गया H हो गया तो यहां तक तो आप ठीक ठाक गए लेकिन यही पर कहानी फस गई यहां opposite sign आगए और जैसे यह opposite sign आगए केवाल यह कह देना कि रियुलस होगा हमारे कि मुस्किल है यसलिए logically giciendo हो जाया वही वी से B जाना हो मुझे तो मैं वी से B कैसे जाऊंगा तो मेरे पास वी से G का रास्ता है और G से B का रास्ता है तो आप देखिये V से G का रास्ता तो सीधा जा रहा है मतत्तब similar sign जा रहा है जो एक से दो से ज़्यादा बर रिपीट हुआ हो नहीं तो एक साइकल का भी फॉर्मेशन होता है तो वो भी चेक कर लेना है ऐसा मुझे दिख तो नहीं रहा है यानि दिये हुए दोनों नसकर्श या कंक्लूजन क्या हो जाएंगे गलत हो जाएंगे विचिस टूप अगले क पर आईए इसका जवाब ढूड़िए और पते ही ज़र मुझे कर दो पता है चलिए देखते हैं फिर conclusion की तरफ focus रहिएगा बस answer आता चला जाएगा अगर बात करें D से N की तो D से N जाने के लिए रास्ते क्या है अपने पास N यहाँ पर है तो मेरे पास जो common element दिख रहा है वो है T तो यहाँ अगर मैं देखूँ तो D से T के बीच में ही opposite sign है उसके बाद ना आप T से N जाओगे तो यहीं opposite sign होने का मतलब है कि logically false यहीं लिख देता है फिर खतम कहा नहीं इसकी बात F से W की अगर होगी तो F से W के लिए हमारे पास रास्ते किस तरीके से होके जा रहे हैं तो अगर आप देखें तो यहाँ Q P W है तो अगर यह देखें तो S है यहाँ पर Q है देखें तो अगर आप देखो तो क्या कर सकते हो F से आप W जाने के लिए पहले आप W से Q जाओ फिर आप Q से T जाओ और T से फिर आप F जाओ Q से W जाने का मतलब है Q is greater than W और फिर Q is what यहीं पर अगर आप देखें तो Q is less than T है तो अभी तो same sign चल रहा है और फिर मुझे T से कहा जाना है F पे जाना है तो T से F के लिए जो रास्ता बना है वो बना है कुछ इस तरीके से अगर आप देखें तो similar sign मिल गए चारो तरफ से तो मतलब यह है कि F 100% greater than W होगा without any doubt कैसे है सिर्फ connections ढूंढना है common जोड़ना मत वहाँ बैठके उतना time नहीं अपने पास common elements, relations, answer finish यानि answer क्या हो जाएगा only two follows which is true अगले question पर आते हैं जरा इसका जवाब धूंड कर हमें जल्दी से आप सब बताएं कर दो कर दो कर दूंड कर दो जले देखिए क्या answer आया फिर वही बात है focused on the conclusion यही point है और एक बात देखो यार यहाँ पर w is less than j, w is greater than j, w is equals to j यानि w और j के बीच में दोनों conclusion को मिलाकर तीनों relations given है यानि अगर w, j के बीच में conflict हुआ तो यह तीनों relations possible होंगे और यह either or answer होगा अब w और j के बीच का conflict बस ढूंड लेना अपने को तो अगर यहाँ देखो मैं तो यह पूरा w से g का relation मिल रहा है that is w is less than g फिर मुझे g से common element इसमें क्या मिल रहा है f, d और n और w इतने सार n, j, मतलब यह तीन element है j के अलावा तो अगर मैं देखो g से तो f का relation common है न यहाँ भी f है और यहाँ भी f है तो यहाँ पर मैं चलता हूँ पहले इसको मिटा दूं वरना आप लोगो clarity नहीं रहेगी यह हटा देता हूँ मैं बस common element डूट रहा था f मिल गया है अपने को तो क्या करेंगे अब मैं g से f तक जाओंगा तो g is less than f तो है लेकिन f is greater than j है देखे और मैं क्या कह रहा था कि अगर w से j के बीच में कहीं भी opposite sign अगर मिल गया तो क्या हो जाएगा conflict और conflict के case में मैंने पहले वाले part में बताया था कि तीनो relations possible होते हैं याने w से j के बीच में तीनो relations possible होंगे तो answer क्या होगा फिर either or will be the right choice either or इसका सही जवाब हो जाएगा और answer होगा absence clear हुआ अगले question पर आएजरा इसका जवाब ढूड़ी और बताईए आप कर दो चले देखिए अगर इस बात इस बार भी देखा जाय तो subject predicate तो same है लेकिन इनके बीच में दो relations की बात हुई है यानि B या तो less हो या तो equals to SO अगर यह satisfy कर गया तो या इधर और होगा नहीं तो नहीं होगा तो अगर हम B से S की बात करते हैं दोस्तों तो मुझे जो common element दिख रहा है यहाँ पहुँचने के लिए R, L और H यह तीनों नहीं है इसमें यानि S से पहुँचने के लिए मुझे पहले इधर जाना पड़ेगा और वो L है तो मैं क्या करूंगा पहले B से मैं L जाता हूँ तो वहाँ से जो दिख रहा है मुझे की L is greater than or equals to B मिल रहा है फिर मुझे L से D जाना है तो L is less than or equals to D मिल रहा है और फिर मुझे D से S आना है तो D is equals to S है तो D को हटा कर बस S लिख दीजिए आपका answer भी आजाएगा देखते हैं यही से answer आ रहा है कि नहीं क्योंकि D is equals to S है चुकी तो हम डारेक्ट लिख सकते हैं यहापर S क्या problem है अब अगर आप ध्यान से देखो तो दोनों के बीच में सिर्फ एक ही sign है that is greater than or equals to B और यही है ना इधर से पढ़ेंगे आप तो B is S is greater than or equals to B और else अगर आपको ऐसे पढ़ना है तो आप इसको इसी तरीके से लिख लो कोई दिक्कत नहीं सेम है और जैसे ही यह हो गया यानि statement satisfy हुआ statement satisfy हुआ यानि दोनों मिला कर यह क्या हो गए आइधर और answer हो जाएगा hence the right answer is again either or यह इसका सही जवाब है अब next question पर आएंगे इसका answer ढूंड़ी और जल्दी से बताईए शर्वर मिला कर दिक्वाद मिला कर दोड़ी यह हो जाएगा हुआ भाज़ी मिला कर भाएंगे हुआ अपूआख यह हो जवादा बताईए इसका आइधर नहीं चलिए देखें क्या answer आएगा फिर अगर बात करें तो यहाँ subject प्रेडिकेट तो हमें नहीं दिख रहे हैं similar लेकिन हो सकता है देखना पड़ेगा भाई equals to का कोई relation तो नहीं है e और t के बीच में वो मुझे नहीं दिख रहा है याईदर और तो नहीं होगा अब देखते हैं कौन से follow करता है e से अगर हम c की बात करें तो मुझे e से c जाने का क्या रास्ता है तो मैं e से याद तो फिर देखूँ s जाओ s से इधर देखा जाए r जाया जाए और r से फिर c आया जाए तो फिर ठीक है चलते हैं s is greater than or equals to e है यह है ना s is greater than e फिर s की बात करें r से तो r greater है इस से और फिर r से हम c की बात करें तो यहाँ देखिए r जो होगा वो क्या हो जाएगा that is less than or equals to c ठेक problem यह है कि वो बोल रहा है less than or equals to यहाँ मैं जो देख पा रहा हूं c is greater than or equals to e है sorry greater than equal नहीं है greater than e है पर यहाँ greater than or equals to है दो relation तो नहीं है एक ही है इसलिए logically false हो जाएगा t से अगर हम d की बात करते हैं तो t से d जाने का क्या रास्ता है भाई यही पराना है न अपने को तो वही फिर रास्ता है कि आप सीधे सीधे इस t को s से replace कर दीजे यहाँ से s अटा दीजे t is greater than d देखिये है क्या है बस true हो जाएगा यानि only two follows इसका क्या हो गया फिर सही answer होगा और किसा ही जवाब देए आए next question पर इसका answer ढूंदते है और जानते हैं क्या सही आ रहा answer इसका क्या सही политर में आप में 1000 अप में खर ब किसा ही उहास अ – स्लुविद रहां आप में आप में झाल चले देखिए जरा फिर यहां relation क्या बन रहा है देखते हैं जल्दी से जानते हैं V से अगर C की हम बात करें तो कैसे जाएंगे V से C हमारे पास यहां पर V है और फिर यहां से U से C जा सकते हो आप तो क्या करो U is equals to V है न तो इस U की जगा आप V रख दो तो आप देखो C is greater than V डारेक्ट आ रहा है इसे less than sorry माफ कीजिगा या आप यह कह सकतो sorry V is greater than C यानि यह तो true हो गया बात करें यह से Q की अगर A से Q जाने के लिए अपने को A से P जाना पड़ेगा So that is A is greater than or equals to P और P is greater than क्या है तो यहां तो ठीक है P greater लेकिन यहां पर आप देखिए तो lesser भी आ रहा है यानि opposite signs आ जा रहा है तो इन दोनों के बीच में आग गया conflict conflict होने का मतलब है कि सिर्फ एक relation तो नहीं होगा तो इनों संभव है तो answer क्या हो जाएगा फिर only one follows will be the right choice अगले question पर आईए ज़र इसका answer ढूंड कर बताएए मुझे जल्दी से जल्दी से जल्दी जल्दी दोन लीदर होगा चले बात करें अगर CH-C से पीचे से पीचे से जल्दी दोने जल्दी जल्दीज़ होगा जाने की तो कैसे जा सकते हैं भाई C से P तो अगर आप देखो तो C से P जाने के लिए अपने पास रास्ते यही है कि मुझे C से S जाना पड़ेगा और S से P, यहाँ C is equal to S है तो यहें रख दीजे C, आप देख सकते हैं P is greater than or equals to C आ रहा है और यहाँ वही है यहाँ यह true हो जाएगा पहला वहला तो सही हो गया बाई Q से R के अगर आप बात करोगे तो Q से R जाने के लिए Q से S जाओ So Q is greater than S है और S क्या है तो वो भी greater than क्या है R है तो अगर बात करें तो Q is greater than R आएगा और यही यहाँ पर given भी है यानि दोनों conclusions क्या हो गए to हो गए both follows हमारा क्या हो जागा इस प्रशन का सही जवाब हो जागा option number next question पर आएंगे इसका जवाब ढूड़ी और बताएगे दो अगर सही जवाब बताएगे चलिए देखते हैं जरा इसका क्या अंसरा रफट रफट चेक करेंगे भाई अगर आप देखें तो यहाँ पर के से क्यू का रिलेशन है तो के से क्यू का रिलेशन कैसे बनेगा सीधे अगर आप यहाँ देखें तो अपोजिट साइंस दिख रहा है यानि यह लॉजिकली फॉल्स हो जाएगा फिर अगर दी से ट की हम बात करते हैं तो दी से ट जाने के लिए मुझे अगर मैं है रिलेशन स देखने हैं यह से हमारा दूसरा जो कंक्लूजन है वो फॉल्स करेगा एक और क्वेस्टिन इसपर करते हैं देखते हैं किया एंशर आहा है जल्दी से बताएगा आप सब चलिए देखते हैं जरा इसका एंसर क्या आता है फटाफट एक बार और चुकि यार देखो तीनों रिलेशन्स हैं U और E के बीच में तो बस यह देख लेना है कि इनमें कन्फिक्ट है कि ने कन्फिक्ट तो आइदर और नहीं तो छोड़ देंगे तो अगर U से E जाना है मरे को तो मैं कैसे जाओं भई मेरे पास S, D और E है तो मैं देख पा रहा हूँ कि अगर मैं U से R को कनेक्ट करूँ फिर R को S से फिर S से हाँ तो U को R से कनेक्ट किया फिर R को S से कनेक्ट किया और S से फिर हम चले गए कहां पर E पर तो यहां देखे यह greater है और उधर less than our मतलब यहां पर opposite sign है बस कहानी खतम opposite sign होने का मतलब conflict यानि either or हो जाएगा क्या आपका इसका जवाब बड़ा simple answer हो गया either or will be the true choice ठीक है ऐसे और भी बहुत सवाल है जो मैं आपको आने वाले और Sessions में लगता राज कराऊंगा लेकिन आपको जुड़े रहना होगा मेरे साथ लेकिन उससे पहले मैं जाओं आप सभी को फिर से एक बार बताते हुए चलूँ भाहिया यह Sessions हैं जो आपको चेक करने हैं डेली पढ़ना इस पर 11 और 5 reasoning वैसे ही Maths, Geo और Current Affairs, Editorial और English बहुत प्यारे Questions और बहुत अच्छा सेशन होता है यहाँ पर आप डेली जुड़िये आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा साथी साथी हम लोग का Imbibe App है इसको डाउनलोड करें प्रैक्टिस करें टेस्ट दें और हमारे Telegram Channel से जुड़ जुड arm में अधे हाँ प्यादा बढ़को ऑ anál aggiride । करें अक्रें, सक जॉ़िये आपको जूरवे कं आपको च सेशन होता है इस्कानरी में से टो म Über्राष तो फजो बहुत जुड़ा है, दू करें गान से और एफ Prar, जबढ़त Call just a land, 1924 Respondi onwards on the following on 3-0 application 7-2 price is 0-8s जू बहुत